दोस्तों आज हम बात करेंगे फीवर को लेकर फीवर एक ऐसा सवाल जिससे हर माबाप हर फैमिली को कभी ना कभी ज़रूर फेस करना पड़ता है कि आपके बच्चे को फीवर हो गया और फीवर को लेकर आप डोक्टर के पास जाते हैं उन पांच मिनट दो मिनट की कंसल्टे के पास जाने से पहले आपके मन में बहुत सारे सवाल होते हैं कई बार वाफिस आकर भी बहुत सारे सवाल होते हैं सबसे पहले तो फीवर से हमें गुसा आता है कि ये क्यूं हो गया मेरे बच्चे को ऐसा 15 दिन पहले हुआ था फिर से क्यूं हो गया फीवर कितनी बड़ी प्रोब्लम है, friends, मैं आपको यह बता दू, fever आपका दुश्मन नहीं है, fever आपका दूश्मन नहीं है, सुनने में बड़ा आजीब लग रहा है, कि fever हमारा दोस्त है, कैसे है? देखें, fever आपकी बोडी के अंदर तब बनता है, तब आता है, जब कोई भी unwanted मतलब जिसकी हमें जरूरत नहीं है ऐसी चीज आपके शरीर के अंदर चली गई है unwanted चीज आपके अंदर means bacteria, viruses, kitanum, vaccine ऐसी कोई भी चीज आपके शरीर में गई है तो आपका शरीर उसको आपके शरीर से निकालने की कोशिश करता है ये एक तरह से इस कोशिश के दोरान शरीर में कुछ ऐसे बदलाव आते हैं कुछ ऐसी reactions होती हैं जिसकी वज़े से आपको fever temperature बढ़ जाता है ये बढ़ा हुआ temperature actually आपकी मदद कर रहा है उस किटानों से लड़ने के लिए उस किटानों को आपके शरीर से बाहर निकालने के लिए जो ये हमारा शरीर कर रहा है उस टाइम बच्चा हमारा uncomfortable हो जाता है अब uncomfortable बच्चा ना हो उसके लिए हम दवाई देते हैं वो time लेगा 2-3 दिन और बच्चा uncomfortable ना हो परेशान ना हो तो हम कुछ दवाईयां उसको देते हैं जिससे बच्चा comfortable हो जाए तो as such fever बुरा नहीं है अगर fever नहीं होगा तो हमें पता भी नहीं चलेगा कि हमारे शरीग में कुछ किटानों गया है और हम शायद ignore भी कर दें तो दोनों चीज़े हैं fever as such किटानों को मार रहा है और आपको aware कर रहा है कि इस चीज़ का आप treatment लेना जरूरी है अगर fever एक या दो दिन रहा है तो कोई tension वाली बात नहीं है अगर लंबा चल रहा है तो अपने pediatrician से consult कीजिए दूसरा सवाल fever को लेकर जो बहुत सारे parents पूछते है कि मेरे बच्चे का सिर गरम रहता है सर क्या किया जाए सिर गरम रहने का main reason जो होता है मैं आपसे वो discuss कर रहा हूँ बच्चों में brain की growth बहुत fast हो रही है आपका brain मेरा brain जितना बड़ा होना था हो चुका अब बच्चे के brain की बारी यह वो बड़ा हो रहा है जब बच्चे का brain तेजी से बड़ा हो रहा है तो वो कैसे होगा blood supply brain की तरफ बढ़ जाती है जब blood supply जिस area में जादा होगी वो area आपके शरीर का गरम मिलेगा क्योंकि यहाँ पे blood supply जादा है तो forehead हमेशा गरम मिलता है अगर आप जानना चाते हैं सच में बुखार है तो चेक करने का तरीका axilla या फिर oral cavity के थूँ चेक कर सकते हैं with thermometer कौन सा thermometer यूज करें हम इस पे भी बात करेंगे but first of all मैं जो बात कर रहा हूँ forehead गरम लगे अगर बच्चा comfortable है forehead गरम है तो आप इसको ignore कर सकते हैं कोई चिंता की बात नहीं है तीसरा सवाज जो बहुत सारे parents हम से पूछते हैं कौन सा thermometer यूज करें यह thermometer लगाने ही नहीं देता है क्या digital thermometer सही है क्या temporal artery thermometer ठीक है या फिर infrared thermometer जो आज कल corona में बहुत popular हो गया है कौन सा best है देखिए पुराने समय में mercury thermometer यूज करते थे gold standard था लेकिन mercury के साथ बहुत सारे side effects भी associated है वो एक toxic material है तो अभी हमारी recommendation यह है कि mercury thermometer को यूज ना कजी digital thermometer आज की date में easily available है quite accurate है काफी उसकी accuracy ठीक है वो आप use कर सकते है एक problem parents की रहती है जी लगाने तो देता नहीं है जी एक minute कैसे डाएं तो उसका alternative है tympanic drum मतलब कान में एक check करने का electronic instrument आता है temporal artery instrument आता है अगर आप check करना ही चाते है वो use कर सकते है they are quite reliable but most of the time hospital setting में वो use होते है तो practically sir हम घर पे क्या करें देखें आपको ये देखना है कि बच्चा comfortable है या uncomfortable है अगर आपका बच्चा relax है आपको गरम लग रहा है लेकिन वो खेल रहा है तो चिंता करने की कोई बात नहीं है अगर आपके बच्चे में कोई significant बिमारी होगी जो fever produce कर रही है तो आपका बच्चा comfortable नहीं हो सकता कई parents कहते हैं जी नहीं ये तो बहुत strong है जब तक इसको अती नहीं हो जाए ये बैठता ही नहीं है खेलता रहता है तो friends अगर आपका बच्चा खेल रहा है इसका मतलब है कोई serious बात नहीं है अगर सच में कुछ ऐसी बात होगी सच में fever तेज होने के साथ serious reason से fever होगा तो आपका बच्चा नहीं खेल सकता that is universal हर किसी के लिए हर किसी को अपना बच्चा brave लगता है होना भी चाहिए but practically as a medical point of view से मैं आपको बता रहा हूँ अगर significant fever है तो आपका बच्चा normal खेल नहीं सकता ओके ये था fever कैसे नापना है fever होता क्यों है most of the time जो आप लोग देखते हैं घर पे infections की वज़े से post vaccination ये दो कारण बहुत common हैं जो आप लोग देखते हैं इसके अलावा अन्य कारण भी होते हैं लेकिन अगर आप Google पे सर्च करेंगे तो ऐसे खतरना कारण देखेंगे कि आप परिशान हो जाएंगे तो practically आप ये समझ लिजी कि आपके लिए दो चीज़े ही आएंगी more than 99% यही दो कारण होते हैं infection and post vaccination infection बच्चों में specially छोटे बच्चों में viral infection होता है vaccination का fever और viral fever दोनों fever दो से तीन दिनों में ठीक हो जाते हैं तो अगर आपके बच्चे को fever है आपने उसके लिए दवा दी और दो दिन में बच्चा ठीक हो रहा है तो nothing to worry that was most likely viral या post vaccination as per history आपको बता रहता है अगर आपके बच्चे का fever तीसरे या तीसरे दिन के बाद भी चल रहा है it is always better कि आपका doctor decide करे कि आपको fever क्यों हो रहा है लंबे fever को ignore मत कीजिए लंबे fever के लिए telemedicine या phone के द्वारा consult करने की कोशिश मत कीजिए हाँ एक से दो दिन का fever है आप through phone भी contact कर सकते हैं या फिर अपने आप भी PCM दे सकते हैं बट हमेशा ध्यान रखिए कि between the fever जब fever उतर गया तो आपका बच्चा comfortable खेलते हुए होना चाहिए ओके हाँ Google पे आप सर्च करेंगे cancer, autoimmune ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी बट practically आपके लिए वो सब नहीं है उसको देखकर घबराईए मत हर fever cancer नहीं होता बट Google search इंजन शायद आपको दिखाए कि हर fever cancer हो सकता है ओके तो अगला सवाल अगला सवाल parents का होता है कि मेरे बच्चे को fever हो गया अब मैं क्या करूँ क्या दवाई दूँ अभी मैं pediatricians के पास नहीं जा सकती अभी क्या करूँ तो सबसे पहले सबसे simple दवाई है paracetamol, paracetamol एक ऐसी दवाई है जो safe दवाई है जिससे allergies के chances जिससे reaction के chances जिससे overdose के chances सबसे कम है effectiveness में हो सकता है या आपकी और दवाई है जिससे combiflame, proofane, meptal जो कई बार लोग use करते है कम हो लेकिन अजब आप self therapy कर रहे हैं अपने लिए ले रहे हैं तो paracetamol is the safest दवाई ये आप दिन में 3-4 बार भी ले सकते हैं जब आप paracetamol देंगे आपके बच्चे का fever कम हो जाएगा हो सकता है, normal ना हो normal ना हो means 103 था, 100 आपका बच्चा comfortable हो जाएगा आपको दवाई को और ज़ादा बढ़ाना नहीं है यूँ नहीं है कि हर 2 गंटे, 4 गंटे में देती जाओ क्योंकि अगर दवाई आप extra use करेंगे तो उसके बाद vomiting आना शुरू हो जाता है बच्चे में तो एक problem से निकल कर दूसरे problem में नहीं जाना है एक सवाल बहुत common है parents का क्या मैं बच्चे को tapid sponging जिसको हम कहते हैं गिली पट्टी रख सकती हूँ गुखार उतारने के लिए friends गिली पट्टी बहुत सारे हमारे पुराने पिक्चरों में दिखाते थे कि सिर पे गिली पट्टी रखी जाती थी महाँ पास में बैटी हुई है तो scene बहुत common था पुरानी पिक्चर में but friends अगर आप गिली पट्टी रखना चाहते हैं लुट से थीन चीज़े आपको ध्यान रखनी है पहली चीज गुंगुने पानी का use करना है बिल्कुल ठंडे पानी का use नहीं करना है करना चाहें कर सकते हैं कोई बुरा ही नहीं है दूसरा सिरफ सिर पे ले रखना है पूरी बोड़ी पे कर सकते हैं कोई भी आप पट्टी से या कपड़े से कर रहे हैं, that should be moving, उपर से निचे की तरफ continuously move कर रहा है, पानी move करता रहेगा तो जल्दी होगा, एक चीज़ हो रहा है कि सिरफ tapit sponging with paracetamol is more effective, that has been proven, ये दिखाया गया है कि paracetamol के साथ अगर आप sponging कर रहे हैं, तो वो ज्यादा effective है, सिरफ tapit sponging या सिरफ paracetamol, comparatively less effective है, तो ये दोनों चीज़ों का use आप इकठे-इकठे कर सकते हैं, कई लोग कहते हैं, जी sponging करी, इस वज़े से नाक बंद हो गई, ठन लग गई, तो सर ऐसा कुछ नहीं है, ठन लग गई, या नाक बंद हो गई, that means viral infection पहले था, जो पह खार में बच्चे को नहलाना चाहिए, बहुत सरे हमारे पुराने traditional system मैं कहूंगा, BMS, Ayurvedic, Homeopathic, I don't know, उनके concept से नहलाना चाहिए, या नहीं नहलाना चाहिए, but according to our system, according to evidence, मैं वो बात कर रहा हूँ जो evidence कहता है, कि during fever भी बच्चे को अगर नहलाया जाएगा, तो वो ज़ जादा जल्दी ठीक होगा, जादा साफ सुथरा रहेगा, तो ऐसी कोई indication नहीं है कि बच्चे को नहीं नहलाना है, even type fever है, तो भी आप नहला सकते हैं, कोई और fever है, तो भी आप नहला सकते हैं, बस पानी गुन-गुना हो, बच्चा comfortable feel करे, that's all, this was regarding नहलाने के, इसके पस उसमें ये ध्यान रखिए, अगर हो सके पूरे दिन की बजाए, आदे दिन के लिए बाद ले आईए उसको, या ये possible है कि अगर बच्चे को fever था, बहुत जादा खेल कूद लेगा, तो शाम को ठका हुआ feel करेगा, आप परसिटमों दे सकते हैं, बड़, make this decision depend on the child, आप उसके लिए decide मत कीजिए, अगर वो जाना चाहता है, तो बेज दीजिए, अगर वो uncomfortable feel कर रहा है, तो उसे जरूरी नहीं है कि force करके, दवाई दे के बेजना ही बेजना है, एक और सवाल fever को लेकर होता है कि क्या मुझे antibiotics देनी चाहिए, देखे अगर आपका बच्चा छोटा है, epidemiology मतलब अगर मैं whole population में देखू, तो more than 95% बच्चों में reason जो है, वो viral होता है, virus, antibiotic, इन दोनों का कोई relation नहीं है, antibiotic is for bacteria, बैक्टीरिया एक और तरह का microorganism में एक किटानू है, जिस पे antibiotic काम करती है, छोटा समय example लोगा, as a parents, आप लोगों को feel करना पड़ता होगा, कई बार politicians हैं और गुंडे हैं, दोनों आपको तंग कर रहे हैं, तो क्या आप police से politicians को कुछ करवा सकते हैं, नहीं करवा सकते, police से आप गुंडों के पिछे तो भगा सकते हैं, लेकिन उसी तरीके से antibiotic, bacteria को तो मार सकता है, viral नाम क का जो politician है, उसको antibiotic कुछ नहीं कह सकता, viral fever में antibiotic का कोई भी रोल नहीं है, अगर आपके doctor ने prescribe किया है, आप discuss कर लीजिए, most of the time आपका doctor prescribe नहीं करेगा, आप उन्हें force मत कीजिए, यह नहीं सर एक antibiotic लिख दो, okay? एक अगला सवाल बहुत common रहता है, कि मेरा बच्चा कुछ खाता नहीं है fever के दुरान सर में क्या करूं, अगर आपका बच्चा fever के दुरान नहीं खा रहा है, तो यह बिल्कुल भी abnormal finding नहीं है, क्या आपको याद है, आपको last time fever कब आया था, कभी न कभी आपको जरूर आया होगा, आपने भी feel किया होगा कि fever के दौरान भूख नहीं लगती, चाहिए आप कितना भी कोशिश कर लीजिए, हो सकता है आप अपने पती देव को या पतनी को force करके खिला दे, जो force बच्चे पे नहीं चलेगा, actually होता किया है, जैसे मैंने शुरू में बताया था, कि fever में हमारी body में ऐसे chemicals बढ़े हुए हैं, जो कितनों को मार रहे हैं, बट साथ साथ वो chemical आपके भूख के center को बंद कर रहे हैं, इसी वज़े से बच्चे को fever के दौरान भूख नहीं लगती, दो से तीन दिन बच्चा है, उसका मुँ छोटा सा रह जाए, पर उसी टोकने लग जाएं कि क्या कर दिया, इसको कमजोर हो गया, ऐसे हो गया, बट I assure you, जैसे ही वो ठीक होगा, खाना शुरू कर देगा और बिल्कुल normal हो जाएगा, ओके, एक important सवाल, मुझे fever को लेकर चिंता कव करनी है, यह सबसे important सवाल है, I will say, क्योंकि fever हर बार इतना बिनाईन नहीं होता, हमें चिंता तब करनी है, अगर fever में बच्चे को persistent vomiting, मतलब उल्टी रुक ही नहीं रही है, drowsiness, मतलब बच्चा बिल्कुल सुस्त हो गया है, सो ही नहीं पा रहा है, सिर्दर्द बहुत तेज हो रहा है, गर्दन बिल्कुल अकडी हुई है, इस टाइप की कुछ प्रोब्लम है, टेंप्रेचर 104 डिगरी फार नाइट से जादा जा रहा है, और दवाई देने के बाद भी नॉर्मल नहीं हो रहा है, बच्चा अजीब-जीब सी बाते कर रहा है, ऐसे केस में आपको immediately डोक्टर के पास जान कर रहा है, कूद रहा है, पिशाब अच्छे से कर रहा है, और अभी एक या दो दिन हुए है, तो there is no hurry की एकदम मुझे जाना ही जाना है, एक और common सवाल, क्या fever से दोरे पड़ते हैं, क्या fever दिमाग में चड़ जाता है, देखिए दिमागी बुखार एक अलग entity है, हजारो में से किसी एक बच्चे को होता है, ऐसा नहीं है कि high fever दिमाग पे चड़ जाता है, वो as such दिमागी बुखार है, एक febrile seizure नाम की एक बिमारी होती है, जिसमें fever में seizure आते हैं, वो भी एक अलग entity है, उसके बारे में आप detail में अपने pediatrician से discuss कीजिए, but as such fever हर बार इतना dangerous नही होता, तेज fever दिमाग को खराब करता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, so this was regarding the fever, अगर आपके कुछ सवाल है as a parents, जो हम cover करने कर नहीं पाए, तो please comment box में जरूर बताईएगा, thank you.